रहा है, लेकिन बहुत ही इजी तरीके से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, लगा सकते हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि इसे लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको यह समझ आ जाएगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर की दीजिए, कर दीजिएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम करते क्या है, यहाँ पे आप देख रहे हैं जो अंडर रूट 9.3 है, तो हम स्केल लेते हैं और स्केल से क्या करते हैं, हम एक लाइन खींच देते हैं 9.3 का। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये 9 है, ये 9 है, यहाँ पे देख लीजिए ये क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिए 8 है और 8 के बाद 9 और 9 के बाद ये कुछ ये मिलीमीटर में चलेंगे तो 3 तक 9.3। हमने यहाँ पे कितने का लाइन ड्रा कर लिया है, 9.3 का ये लाइन मैंने ड्रा कर लिया है और इसको हम नाम दे देंगे ए और इसको हम नाम दे देंगे बी। तो एक लाइन ड्रा कर लिया दोस्तों। अब इसमें करते क्या है, अब जैसे ये हमने किया है ड्रा कितने का, 9.3 का। अगर इसको कट लगाए यहाँ पे तो एक एक सेंटीमीटर का ऐसे कट आएगा, यहाँ पे एक एक सेंटीमीटर का 9 कट आएगा, यहाँ पे ऐसे 9 खंड आएंगे। तो एक सेंटीमीटर के बराबर हम क्या करेंगे, बी से आगे चलेंगे, अर्थात जितने जितने इस खंड की, एक खंड की दूरी जितनी होगी उतने ही दूरी बराबर हम आगे चलेंगे। तो यहाँ पे कितने कितने की दूरी है यहाँ पे एक एक सेंटीमीटर की, क्योंकि मैंने इस स्केल से नाप करके खींचा है इसलिए यहाँ पे एक एक सेंटीमीटर के 9 कट लग सकते हैं, अर्थात 9 खंड बनेंगे। तो हम एक खंड के बराबर यहाँ पे क्या करेंगे, आगे हम बढ़ाते हैं, एक खंड के बराबर रेखा को हम थोड़ा और आगे ले जाएंगे। हम यहाँ से हम दूसरे कलर के पेन से हम इसको खींचते हैं ताकि आपको क्लियर रहे। इसी रेखा को हम एक सेंटीमीटर और आगे यहाँ तक खींचते हैं। तो मैंने इसको खींच दिया और इसका हम नाम दे देंगे सी, इसको हम नाम दे देंगे सी। देखिए ध्यान से देखते रहिएगा, बहुत ही इजी है, आप इसे कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक हमने एक सेंटीमीटर खींचा है क्योंकि ये नौ सेंट नौ नौ दशमलव तीन का था, तो एक एक खंड एक एक सेंटीमीटर का बनेगा। तो जितने अगर आप यहाँ पे दो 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 सेंटीमीटर का एक एक खंड बनाते हैं तो यहाँ पे आपको दो खंड आगे चलना पड़ेगा। अगर तीन तीन सेंटीमीटर का बनाते हैं तो आपको तीन खंड आगे चलना पड़ेगा, लेकिन हमने एक एक सेंटीमीटर का ही बनाया है। मैंने चूंकि यहाँ पे पूरा कट नहीं लिया है, लेकिन यहाँ पे आप इसको स्केल से लेंगे। यहाँ पे अगर कट लेते हैं तो यहाँ पे एक एक सेंटीमीटर का यहाँ पे एक कट यहाँ आ जाएगा, एक कट यहाँ आ जाएगा, एक कट यहाँ आ जाएगा, एक कट यहाँ, यहाँ ऐसे कट करके आपको नौ कट मिल जाएंगे यहाँ पे। और ये यहाँ से इसके आगे थोड़ा पॉइंट थ्री वाला है। तो इतना ही डिस्टेंस का, एक खंड जितना डिस्टेंस का, जितना दूरी का है, उतना ही दूरी का हमने क्या लिया है, आगे हमने थोड़ा बढ़ा लिया है।
अब इसको करेंगे क्या, हम ए और सी को देखेंगे और ए सी का हम अर्धक करेंगे, ए सी का अर्धक करेंगे। तो अर्धक करने के लिए दोस्तों क्या करते हैं, प्रकार लेते हैं और प्रकार को इस रेखा से अधिक फैलाते हैं। हम इस प्रकार लेंगे और प्रकार को इस रेखा से अधिक फैलाएंगे। तो हम क्या फैला करके क्या करेंगे, या एक आर्क इधर लेते हैं और एक आर्क इधर लेते हैं। इसको हिंदी में चाप बोलते हैं, इंग्लिश में आर्क बोलते हैं। और हमने किस पे से लिया है, यहाँ पे देखिए सी पे, सी पर से लिया हमने यहाँ पे। और फिर क्या करेंगे, हम ए पे रखेंगे यहाँ पे। अब देखिए मैंने किस पर रखा है, ए पे। ए को सेंटर मानेंगे, ए को केंद्र मान करके एक इस जो प्रीवियस आर्क है, पहला वाला आर्क है, इस पे हम दोनों ही आर्कों पे पुनः आर्क काटेंगे। अर्थात इसको अब क्या करेंगे, हम स्केल उठाएंगे। अब जहाँ जहाँ पे ये आर्क कटे हुए हैं, जहाँ जहाँ ये आर्क कटे हुए हैं, उस आर्क को हम क्या कर देंगे, इसे मिला देंगे। इसे हम मिला देंगे ऐसे करके यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं जहाँ पे ये इस एसी लाइन को यहाँ पे ये काट रहा है, तो इसको हम कोई पॉइंट नाम देते हैं ओ। मान लीजिए पॉइंट ओ है, एसी को ये ओ पे काटता है, अर्थात ए ओ की लंबाई इक्वल टू ओ सी की लंबाई। यहाँ पे A O equal to O C, ये दोनों ही क्या है यहाँ पे बराबर है, क्योंकि हमने ए सी, ए सी का हमने अर्धक किया है। अर्धक करने का तरीका मैंने बताया है कि प्रकार को यहाँ पे रखते हैं और चाप से एक आर्क यहाँ लिए हैं, एक आर्क यहाँ लिए हैं, और फिर ए पे रखे हैं और एक आर्क ए लिए हैं और एक आर्क ये लिए हैं, और फिर इसको मिला दिए हैं तो इसका अर्धक हो गया, या इसका लंबार्धक भी हो सकता है। अब दोस्तों करना क्या है, अब फिर से प्रकार को उठाना है और प्रकार को इस पे ओ पॉइंट पे, यहाँ पे देखिए प्रकार को इस ओ पॉइंट पे आप रखेंगे और ओ ए त्रिज्या का, अर्थात ओ ए त्रिज्या का, देखिए यहाँ पे हम इसके इक्वल देखिए फैलाएंगे ओ ए, और क्या करेंगे हम एक अर्धवृत्त खींच देंगे, ऐसे लेकर के हम एक यहाँ अर्धवृत्त खींचेंगे ऐसे, जो सी पर आकर के देखिए मिलेगा। देखिए हमने ओ ए त्रिज्या का एक वृत्त अर्धवृत्त खींचा है जो सी पर आकर के मिला हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे अब इस जो बी, जो बी पॉइंट है, इस वो बी पॉइंट पे हम एक लंब डालेंगे। लंब अर्थात इस पे हम 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। 90 डिग्री का एंगल बनाने के लिए क्या करते हैं, आप चांदे से भी बना सकते हैं और प्रकार से भी बना सकते हैं। तो प्रकार से बनाने के लिए करते क्या हैं, थोड़ा सा ये मैंने इसमें स्केच लगाया है और स्केच पूरा इसमें आ नहीं रहा अंदर अंदर। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ऐसे बनाएंगे इधर से, थोड़ा सा आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, ऐसे यहाँ पे करते हैं।
ऐसे ऐसे ड्रा करते हैं और फिर क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे रखेंगे जहाँ पे आर्क काट रहा है, और यहाँ से एक आर्क यहाँ पे काटेंगे और फिर जहाँ पे काट रहा है पुनः इस पे रखेंगे और एक आर्क इस पे काटेंगे। तो यहाँ पे काट रहा है और पुनः ऐसे ही रखे रखे हम एक ऊपर भी काट देंगे ऐसे। और फिर क्या करेंगे हम यहाँ पे देखिए ये, ये वाला जो आर्क आया है इस आर्क को यहाँ पे काट रहा है, तो यहाँ पे हम रख करके इसको हम ये काट लेंगे यहाँ पे, तो काट लेंगे। अब क्या करेंगे, फिर स्केल उठाएंगे और स्केल उठा करके ये पॉइंट जो बी दिया हुआ है, ये पॉइंट जो बी दिया हुआ आपका, और ये जो दोनों आर्क एक दूसरे पे यहाँ पे इस पॉइंट पे काट रहे हैं, इसको हम क्या करेंगे, मिला देंगे। ये मिला देंगे तो यही बन जाएगा 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा, यहाँ पे ये लंब बन जाएगा। अब इसको कोई नाम दे देंगे, मान लीजिए हम इसको डी नाम दे देते हैं। <clears throat> अर्धवृत्त पे ये लंब जिस पॉइंट पे काटता है, मान लीजिए इस पॉइंट पे काटता है, तो इस पॉइंट को हम डी नाम दे देंगे। अब यही जो बी और डी के बीच की दूरी है, अर्थात बी डी जो है, यही हमारा कर्णी में कितना है, यही हमारा कर्णी में है 9.3, यही है। तो 9.3 हमको इस पे रिप्रेजेंट नहीं करना है, हमको क्या करना है, इस नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है। तो हम क्या करेंगे, इस लाइन को थोड़ा सा और लंबा करेंगे, इस लाइन को थोड़ा और लंबा करते हैं यहाँ पे, यहाँ इधर तक। और फिर क्या करते हैं, प्रकार को हम यहाँ पे, यहाँ पे रखेंगे और फिर बी डी त्रिज्या का, यहाँ पे देखिए जहाँ पे दोनों इधर काट रहे हैं बी डी त्रिज्या का ध्यान दीजिए, एक प्रकार का बी, बी, बी पर बी को सेंटर हमने माना है, केंद्र माना है, और यहाँ पे डी पे हमने रखा है। और क्या करेंगे, ऐसे ऐसे करके इसको ऐसे ऐसे करके डैश डैश करके हम इसको काट सकते हैं, इसको ऐसे काट सकते हैं। ये देखिए ये कहाँ पे काट रहा है, ये आकर के यहाँ पे काट रहा है। इसको हम कोई पॉइंट यम मान लेते हैं, इसको हम कोई पॉइंट यम मान लेते हैं। अर्थात जो बी डी की जो लंबाई है यहाँ पे, बी डी की जो लंबाई थी वही थी अंडर रूट 9.3, यही बी डी की लंबाई। तो हमने बी डी ही रेडियस का ये लेकर के खींचा है, बी डी रेडियस का ही इसको हमने लेकर के खींचा है। अर्थात जितना लंबा बी डी होगा उतना ही लंबा क्या होगा, बी एम भी होगा।
बी एम भी, अर्थात बी एम की यहाँ से यहाँ तक की लंबाई होगी वो भी nine point three, under root nine point three, अर्थात यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ, ये देखिए यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ही की लंबाई है आपका अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री। तो इस प्रकार से हम अंडर रूट की जो डेसिमल वाला संख्या होता है इसी प्रकार से हम रिप्रेजेंट करते हैं, यानी बी एम की जो दूरी है यही है अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री। हम यहाँ पे लिख सकते हैं, sorry, B M equal to under root nine point three. तो दोस्तों कैसा लगा यह वीडियो? यदि अच्छा लगा, लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि इसी प्रकार के सवालों को हम लगातार आपके सामने लेके आते रहें और आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।